नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम एक क्वेश्चन है उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो ये क्वेश्चन है जो जौ के या मक्का के 200 दाने या बीज बनने के लिए कितने अर्धसूत्री विभाजन होने चाहिए या फिर कितने अर्धसूत्री विभाजन होंगे, तो इसके बारे में हमें चर्चा करना है। तो चर्चा करने से पहले यदि आप सभी लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का भी बटन दबा लें जिससे आगे के वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो मक्का या जौ है जो, उसके कितने दाने हैं बनने हैं? 200 दाने बनने हैं। अब वो पूछ रहा है प्रश्न, कितने अर्धसूत्री विभाजन होंगे ये दाने बनने में 200। तो ये है आंसर, ठीक है। कितने जौ के या मक्का के 200 दाने या बीज बनने के लिए 250 अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी। ये तो रहा आंसर सीधा, लेकिन कैसे 250 चाहिए इसका हम अभी आगे आपको बताने वाले हैं। तो देखें ये रहा कैसे बनेंगे। तो इसमें क्या लिखा है आपका, पहला है कि 200 दाने या बीज बनने के लिए 200 निषेचन होने चाहिए, क्योंकि दाना या बीज कब बनता है तो आपने सुना होगा जो बीज है वो निषेचन के पश्चात जो बीजांड होता है वो बीज में बदल जाता है या दाने में बदल जाता है। अब एक बात ये भी है कि इसे दाना क्यों कहते हैं, तो दाना इसलिए कहते हैं क्योंकि जो मक्का है या फिर जौ है या गेहूं है उसमें फल भित्ति भी उस, उसी के साथ जुड़ी रहती है बीज के साथ ही, इसलिए उसको दाना कहने लगते हैं, ठीक है। तो क्या फल भित्ति भी गेहूं है, मक्का है, जो है, इनमें फल भित्ति भी इन्हीं के साथ जुड़ी है, इसलिए इनको दाना कहते हैं हम। बाकी जैसे चने का बीज है तो वो अलग होते हैं, उनमें फल भित्ति नहीं चिपकी होती, इसलिए उनको बीज कहते हैं, ठीक है। लेकिन दाना भी बोल देते हैं, लेकिन वास्तव में और अगर देखा जाए तो गेहूं जो है या मक्का जो है एक प्रकार का क्या है, फल भी होते हैं, तो इनको फल के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इनकी फल भित्ति किसके साथ चिप चिपकी है, उसी बीज के साथ चिपकी हुई पाई जाती है, ठीक है। तो ये फल भी होते हैं, इनको फल भी कह सकते हैं, लेकिन चना को फल नहीं कह सकते हैं, ठीक है। तो ये बात समझ गए होंगे। अब तो आपको यहाँ पहला पॉइंट निकल के आया कि बीज जितने बनने हैं, तो क्योंकि बीज जो बनते हैं या दाने जो बनते हैं वो निषेचन के पश्चात बनते हैं। तो निषेचन का होता है आप जानते होंगे, नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संलयन को क्या कहते हैं, निषेचन कहते हैं। उसके फलस्वरूप जाइगोट बनता है। तो निषेचन में नर युग्मक चाहिए और मादा युग्मक भी चाहिए। तो 200 दाने बनने हैं तो 200 नर युग्मक चाहिए और 200 मादा युग्मक ही चाहिए। तो देखो यहाँ आपका पहला पॉइंट यही है।
कि 200 दाने या बीज बनने के लिए कितने 200 निषेचन होंगे, मतलब 200 निषेचन होंगे। अब आगे है 200 निषेचन के लिए 200 नर युग्मक और 200 मादा युग्मकों की आवश्यकता होती है, क्योंकि निषेचन आप जानते हैं नर युग्मकों युग्मक और मादा युग्मक के संलयन की क्रिया को निषेचन कहते हैं। तो 200 नर युग्मक चाहिए और 200 मादा युग्मक चाहिए। अब आगे तीसरे पॉइंट में क्या कह रहा, 200 नर युग्मकों के निर्माण के लिए 50 अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी। समझ गए कि 200 जो नर युग्मक बनेंगे निषेचन के लिए वो 50 अर्धसूत्री विभाजन में ही बन जाएँगे। तो कैसे बन जाएँगे? क्योंकि जब सूक्ष्म बीजाणु मातृ कोशिका में सूक्ष्म बीजाणु मातृ कोशिका में क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है या होता होगा तो क्या होगा, एकमात्र कोशिका से, जो सूक्ष्म बीजाणु मातृ कोशिका एकमात्र कोशिका से चार सूक्ष्म बीजाणु या परागकण या नर युग्मकों का निर्माण हो जाता है। यही बात समझ गए होंगे। 200 नर युग्मक बनना है तो 50 अर्धसूत्री क्यों बनना है? क्योंकि एकमात्र कोशिका से चार नर युग्मक बनते हैं। तो जब 50 अर्धसूत्री में कितने बन जाएँगे? 200 नर युग्मक बन जाएँगे। ठीक है, तो 200 नर युग्मक बनने के लिए 50 अर्धसूत्री विभाजन चाहिए। अब 200 मादा युग्मक बनने के लिए कितने अर्धसूत्री विभाजन चाहिए? तो अगले पॉइंट में 200 मादा युग्मकों के निर्माण के लिए 200 क्या है, 200, 200 अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी। ठीक है, क्यों होगी? अब देखो इसमें 50 था, इसमें 200 ही नर युग्मक बन, मादा युग्मक बनना है तो 200 ही अर्धसूत्री विभाजन होगा। क्यों होगा? इसका आगे है देखो, क्योंकि जब एक दीर्घ बीजाणु मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है तो चार दीर्घ बीजाणु ही बनते हैं, चार ही बनेंगे, इसमें भी चार बने थे, लेकिन देखो आगे उनमें से तीन नष्ट हो जाते हैं, मतलब तीन नष्ट हो जाते हैं, केवल एक ही मादा युग्मक का निर्माण करता है। एक अर्धसूत्री विभाजन एक ही मादा युग्मक बनाएगा। तो बताओ 200 मादा युग्मक बनने हैं तो कितने अर्धसूत्री? 200 बनने हैं तो 200 अर्धसूत्री विभाजन होंगे। तो इस प्रकार से कितना हो गया, 50 यहाँ नर युग्मक अर्धसूत्री विभाजन, नर युग्मक 200 नर युग्मक बनने थे तो 50 अर्धसूत्री विभाजन से 200 नर युग्मक बन जाएँगे, यहाँ 200 अर्धसूत्री विभाजन से 200 मादा युग्मक बन जाएँगे। तो वही लिखा है 50 अर्धसूत्री विभाजन प्लस 200 अर्धसूत्री विभाजन, ये मादा के हैं ये नर के हैं, और जोड़ोगे तो कितना आंसर आ जाएगा, 250 अर्धसूत्री विभाजन होंगे। कितने? जौ के या मक्का के 200 दाने बनने के लिए 250 अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होती है। तो आप समझ गए होंगे। आप अगर इनको समझना चाहते हैं अच्छे से तो आपने दीर्घ बीजाणु और सूक्ष्म बीजाणु पढ़े होंगे, तो उसमें आपको पता चला होगा कैसे एक मातृ कोशिका से कितने दीर्घ बीजाणु, कितने लघु बीजाणु बनते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। एक क्वेश्चन था जिसको आपने जाना है, अगर समझ में ना आए तो कमेंट करके भी आप पूछ सकते हैं।